दोस्तों, ये वीडियो देख रहे हैं, ये तस्वीर देख रहे हैं, इस तस्वीर में लाखों लोग सड़कों पर उतर आए हैं। क्यों उतरे हैं, किस वजह से उतरे हैं और क्यों बार-बार ये लोग नारे लगा रहे हैं? दरअसल दोस्तों, आपको याद होगा बीते दिनों मुफ्ती सलमान अजहरी को गिरफ्तार किया गया था। मुंबई पुलिस की तरफ से उन्हें गिरफ्तार किया गया था और आरोप लगाया गया था कि उन्होंने विवादित बयान दिया है, जिस वजह से पुलिस उन्हें कस्टडी में ले रही है। पहले तो डिटेन किया गया, लेकिन वक्त बीतता गया और मुफ्ती सलमान अजहरी को अभी तक छोड़ा नहीं गया है। लेकिन उनके प्रशंसक, उनके चाहने वाले अब सड़कों पर जबरदस्त तरीके से प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। शांतिपूर्ण प्रदर्शन हो रहा है, लाखों लोग थाने को घेरते हुए नजर आ रहे हैं, जबरदस्त तरीके से नारेबाजी कर रहे हैं। लब्बैक या रसूल अल्लाह जैसे नारों से इस वक्त राजस्थान की सड़कें गूंज रही हैं। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको खबर दिखाई थी जिसमें दिखाया था कि कैसे महाराष्ट्र की सड़कों पर जबरदस्त तरीके से भीड़ इकट्ठा हो गई थी, प्रदर्शनकारी प्रदर्शन कर रहे थे, थाने के आगे जमावड़ा लगाया हुआ था। पुलिस प्रशासन को, जी हाँ, पुलिस प्रशासन को चिंता हो गई कि अब आखिर करे तो क्या करे, क्योंकि उनको लेकर जिस तरीके से लोगों का भीड़ इकट्ठा हो रहा था वो देखने लायक था। फिर डिसाइड किया गया कि मुफ्ती सलमान अजहरी से ही बुलवाया जाए। उन्होंने फिर अपने प्रशंसकों को, अपने चाहने वालों को अपील किया कि वो जो है इस तरीके से प्रदर्शन ना करे, उन्हें कानून पर भरोसा है, न्याय उन्हें मिलकर रहेगा, उन्होंने कुछ ऐसा गलत नहीं किया। लेकिन अब भाजपा शासित राजस्थान में एक बार फिर से लाखों लोग सड़कों पर उतर आए और जबरदस्त तरीके का आक्रोश जो है उनके अंदर देखने को मिल रहा है। हालांकि प्रदर्शन शांतिपूर्ण है, यहाँ पर कोई भी किसी तरीके से हंगामा या कोई जो कहा जाता है कि उत्पात मचाया नहीं जा रहा है, लेकिन तस्वीरों के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से आपको तमाम वो चीजें दिखाऊंगी इस वक्त सड़कों पर क्या हाल है। ये कोई फिलिस्तीन के समर्थन में लोगों का प्रदर्शन नहीं हो रहा है दोस्तों। जिस तरीके से फिलिस्तीन को लेकर आपने बीते दिनों देखा था कि कैसे लोग लाखों लाख सड़कों पर उतर रहे थे दुनिया भर से, ये भारत की तस्वीर है, आजाद भारत की, और इस भारत की तस्वीर में राजस्थान की सड़कें, सड़कों पर जो है लाखों लोग इस वक्त इकट्ठा है, मौजूद हैं। वाजिद खान इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखते हैं कि लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भीलवाड़ा राजस्थान में सलमान अजहरी साहब की रिहाई के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं। लाखों की तादाद में इस वक्त लोग सड़कों पर उतर आए हैं। वहीं इस वीडियो को और लोगों के जरिए तरह-तरह के वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर सामने आ रहे हैं। नरगिस बानो ने शेयर करते हुए लिखा है कि मुफ्ती सलमान अजहरी के समर्थन में भीलवाड़ा में जबरदस्त विरोध प्रदर्शन। मुफ्ती सलमान अजहरी को 10 दिन की रिमांड देने पर भीलवाड़ा में लोगों ने गुजरात पुलिस हाय हाय के नारे तक लगाए हैं। गुजरात पुलिस हाय हाय जैसे नारों से गूंज उठा है। तो इस तरीके की जो है तमाम तस्वीरें निकलकर सामने आ रही। अली सोहराब नाम के यूजर लिखते हैं कि लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारों से गूंजा भीलवाड़ा, मुफ्ती सलमान अजहरी की गिरफ्तारी के विरोध में भीलवाड़ा में मुस्लिम समुदाय का जन सैलाब जो है वो देखने को मिल रहा है। अनवर रजा नाम के एक यूजर है, वो लिखते हैं लाइव अपडेट भीलवाड़ा राजस्थान, लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारों से के साथ मुफ्ती सलमान अजहरी की गिरफ्तारी के विरोध में मुस्लिम समाज का शांतिपूर्ण प्रदर्शन है। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को फौरन रिहा करो, इस तरीके से नारों से सड़कें जो हैं वो गूंजती हुई नजर आ रही है। यानी कि आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से किस कदर लोगों के बीच जो है गुस्सा देखने को मिल रहा है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि कैसे जो है नफरती भाषण देकर लोग बच जाते हैं। सैकड़ों वीडियो पड़े हुए हैं नफरती भाषण के, लेकिन आज तक उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, उनको जेल के अंदर भी नहीं डाला गया, ना ही उनके ऊपर कोई गंभीर धाराएं लगाई गई, ना ही उनको रिमांड पर भेजा गया। वो खुले में घूम रहे हैं, चाहे वो BJP के टी राजा सांसद ही क्यों ना हो, विधायक ही क्यों ना हो। ऐसे तमाम लोग जो हैं वो आते हैं, नफरती भाषण देते हैं और आज़ाद घूमते हैं, उन पर कोई केस, कोई चार्ज नहीं होता है। तो ये है इस देश में कानून, न्याय। जो कानून तो एक है, लेकिन न्याय, इंसाफ जो है वो शायद दो तरीके से होता है। क्योंकि अगर ऐसे तो सैकड़ों लोग मिल जाएंगे दोस्तों आपको विवादित बयानों को देने वाले, दो समुदाय के बीच नफरत बांटने वाले, लेकिन उन लोगों के खिलाफ आज तक कार्रवाई नहीं हुई, आज तक उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया, कोई जेल के सलाखों के पीछे इन जैसे नफरतियों को नहीं भेजा गया। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।